Sunny Deol के बारे में मुझे ये पता चला था कि वो जब डर फिल्म की शूटिंग कर रहे थे, एक सीन उनको करना था जिसमें शाहरुख खान उनको आके सामने से छुरा मारते हैं। वो इस बात पर नाराज़ थे कि ये इतना, तो वो मुझे कहने लगे कि भाई मैं कैसे मार लेता, इतना सा आदमी छोटा सा, ये मुझे आके सामने से मार, चल पीछे से मार ले। मुझे शाहरुख ने ये बताया कि इनसे ज़रा संभल के रहना। जब मैंने शाहरुख को बताया मैं सनी का प्रोग्राम रिकॉर्ड करने जा रहा हूँ, तो शाहरुख ने मुझे घटना बताई थी, ये इतने गुस्से हो गए और इन्होंने अपने हाथ अपनी जीन्स की जेब में डाले और वो जीन्स के जेब फाड़ दी। सोचो कितनी ताकत इनके अंदर हो। अच्छा, मैंने वो फिल्म में भी देखा था, वो उखाड़ देते हैं वर्मा, तो मुझे लगा यार। तो जब ये Aap Ki Adalat के लिए मैं इनसे बात करने लगा तो मैंने कहा जी वो मुझे शाहरुख ने आप बताई थी आप बड़े गुस्सा हो जाते हैं, ये नहीं तो कहीं कटघरा उखाड़ के आप फेंक देंगे। तो कहने लगे नहीं जी, मुझे जब गुस्सा आता है ना फिर काबू नहीं रहता। तो मैंने कहा कि मेरे सवालों पर आपको गुस्सा तो नहीं आ जाएगा? कहने लगा नहीं, जिस दिन आना होगा मैं तीन चार बार ऊपर से नीचे पहाड़ चढ़ के आऊँगा, ऊपर जाऊँगा नीचे उतरूँगा, ऊपर जाऊँगा नीचे उतरूँगा, थक के आऊँगा ताकि वहाँ गुस्सा ना आए। बट जो उनके बारे में जो बातें उन्होंने शो में कही वो वाकई में ऐसी थी कि जो दुनिया हमेशा याद करती है। और उनकी सबसे बड़ी बात मुझे जो पर्दे के पीछे आप Sunny Deol के बारे में कहना चाहता हूँ, अपने फादर की, धर्म जी की जो रिस्पेक्ट वो करते हैं, जितनी इज्जत उन्हें देते हैं, वो अनबिलीवेबल है। आज की दुनिया में ऐसा होता नहीं। जब धर्म जी Aap Ki Adalat में आए तो आ, सनी ने मुझे कहा कि पापा जी आ रहे हैं, मैं उनके साथ आऊँगा, आ, लेकिन आ, बस मेरी एक ही रिक्वेस्ट है। मैंने कहा बताइए। वो ना हेमा जी के बारे में आप मत पूछना। तो मैंने कहा भाई ऐसे कैसे हो सकता है, आ, धर्म जी का प्रोग्राम हो, हेमा जी के बारे में ना पूछा जाए, ये तो संभव नहीं है। तो मैंने कहा एक दो सवाल पूछूंगा, ये उनकी मर्जी है कि वो कितना जवाब देते नहीं देते। सनी ने कहा अच्छा ठीक है, लेकिन I really care for him. उनके साथ आए, प्रोग्राम के दौरान ऑडियंस पे बैठे रहे, धर्म जी को पकड़ के कटघरे तक लाए, बीच में मैंने उनको दो मिनट के बुलाया भी था, उसके बाद वो अपने हाथ से उनको उठा के ले गए और एक एक पल पल इस बात का ख्याल रखते रहे कि आ, उनके फादर को, Dharmendra जी को ज़रा भी कोई तकलीफ ना हो जाए। ऐसा संबंध, ऐसा रिलेशन बहुत कम देखते हैं।